कल क्या होगा, आने वाला कल कैसे हमारी ज़िंदगी को प्रभावित करेगा? Artificial intelligence के बारे में तो आपने ज़रूर सुना ही होगा, लेकिन अब ये कितनी तेज़ी से हमारी दुनिया को बदल रहा है, इसका अंदाज़ा लगाना काफ़ी मुश्किल है। Artificial intelligence हमारे लिए वरदान है या खतरा, इन बातों को गहराई से समझने की ज़रूरत है। साधारण भाषा में कहा जाए तो Artificial intelligence एक ऐसा विज्ञान है जो मशीनों को इस तरह से विकास करता है कि वो इंसानों की तरह सोचकर सही ढंग से सभी कार्य ठीक तरीके से कर सकें। आइए अब ये जानने की कोशिश करते हैं कि ये तकनीक हमारे लिए कितनी फ़ायदेमंद होगी। आने वाले समय में रोबोट की कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी Artificial intelligence आम इंसान से हज़ारों गुना बेहतर हो जाएगी। वो हर तरह का सही निर्णय लेकर दुनिया का कोई भी काम आसानी से कर पाएगा। हमारे पास बेशक कितनी भी बड़ी डिग्रियां क्यों ना हों, लेकिन भविष्य में हमारे जीवन से जुड़े सभी निर्णय और काम वो भी बिल्कुल सही ढंग से सिर्फ मशीनें ही करेंगी। Artificial intelligence के वैज्ञानिकों की खोज को देखकर लगने लगा है कि अगले 10-15 साल में दुनिया के अधिकतर लोगों के पास पैसा कमाने के लिए कोई भी काम नहीं बचेगा। Artificial intelligence की खूबियों का अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि कुछ समय पहले जापान के एक रोबोट आर्टिस्ट एडा ने अपनी ही शक्ल की एक शानदार पेंटिंग बनाकर सभी को चौंका दिया। अभी तक यही कहा जाता था कि शादियों की जोड़ियां भगवान बनाता है, लेकिन जापान के रोबोट ने ये काम भी अपने हाथों में ले लिया है। अब गुणों के मिलान से लेकर शादी से जुड़ी सभी बातें रोबोट ही तय करने लगे हैं। हेडफोन से अभी तक हम सिर्फ गीत संगीत ही सुनते हैं, लेकिन अब ऐसे हेडफोन बन चुके हैं जैसे हम हिंदी में किसी से बात करते हैं, लेकिन सामने वाले आदमी को उसकी चुनी हुई भाषा में वो बात सुनाई देगी। अब अलग देशों की भाषा सीखने का झंझट खत्म हो जाएगा।
विदेश के बाज़ारों में ऐसे कचरे के डिब्बे आ चुके हैं कि हम अपने घर में जो भी वस्तुएं इस्तेमाल करते हैं, जैसे ही वो ख़त्म होंगी और हम उनका खाली डिब्बा कूड़ेदान में डालेंगे तो वहीं से कंपनी वालों को संदेश मिल जाएगा ताकि वो फिर से हमें नया सामान भेज सकें। बहुत जल्द आने वाले समय में डॉक्टर, वकील और अन्य कई विशेषज्ञों की ज़रूरत खत्म हो जाएगी। हमारा कंप्यूटर ही हमें महीनों पहले बता देगा कि हमारे शरीर में किस प्रकार की तकलीफें आने वाली हैं और उनका इलाज कैसे करना है। दुबई में अभी से पुलिस स्टेशन में कोई भी पुलिसकर्मी नहीं होता। इसी तरह आगामी समय में किसी भी ऑफिस में कर्मचारियों की ज़रूरत बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी और सारे काम घर बैठे हमारे फ़ोन, घड़ियाँ एवं अन्य उपकरण कर देंगे। जापान के वैज्ञानिकों ने ऐसे अनूठे कार्ड डिज़ाइन कर लिए हैं जो हमारे फ़ोन के साथ हमारे बैंक के भी सारे काम कर पाएंगे। वही कार्ड हमारे रोज़मर्रा के सभी काम भी खुद ही निपटा दिया करेंगे। यहाँ तक कि मनोरंजन की सभी चीज़ें भी हम उसी कार्ड में देख सकेंगे। सोफिया एक ऐसी रोबोट है जो हर विषय के बारे में पूर्ण रूप से जानकारी रखती है। वो आम आदमी की भावनाओं को समझने के साथ देश विदेश से जुड़े सभी मुद्दों पर बातचीत करने में सक्षम है। वो ऐसे काम भी कर सकती है जिसके बारे में इंसानों ने अभी तक सोचा नहीं। अभी तक हम सभी लोग कंप्यूटर और सॉफ्टवेयर की मदद से ही अपने काम कर रहे हैं, लेकिन भविष्य में ऐसी मशीनें हमारी ज़िंदगी में आने वाली हैं कि वो खुद ही हालात और अनुभव के आधार पर हमारी बेहतरी के सभी काम कर पाएंगी। Artificial intelligence वाले रॉबर्ट ने वो सभी काम करने तो सीख ही लिए हैं जो वैज्ञानिकों ने बताए थे, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि रॉबर्ट्स ने अपनी भी एक ऐसी भाषा बना ली है जिससे वो इंसानों से बचकर आपस में बातचीत कर सकें। Artificial intelligence हमारे लिए लाभदायक होगी या नुकसानदायक, अभी से कुछ भी कहना काफ़ी मुश्किल है, लेकिन एक बात तो पक्के तौर से कही जा सकती है कि आज तक मशीनें हमारी गुलाम हैं और भविष्य में हम मशीनों के गुलाम बन जाएंगे।
रॉबर्ट जितनी तेजी से तरक्की कर रहे हैं, उसे देखकर ऐसा लगने लगा है कि आने वाले समय में हमारी हालत बिल्कुल वैसी होगी जैसा कि आज का इंसान जानवरों के बारे में सोचता है। Artificial intelligence ने यारो हमें निकम्मा कर दिया, वरना हम भी आदमी काम के थे। दोस्तों, आपको ये अनूठा वीडियो कैसा लगा? अपने विचार कमेंट बॉक्स में लिखकर ज़रूर बताएं। ऐसी और बहुत सारी नई जानकारियों वाली वीडियो देखने के लिए इस चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलना। धन्यवाद।